तो आज का बड़ा सवाल है, जावेद भाई हमें सऊदी अरब जाना है या दुबई जाना है या अरब देश में जाना है काम करने के लिए, ड्राइविंग के काम पे, तो क्या इंडिया का लाइसेंस होना ज़रूरी है? अगर लाइसेंस नहीं होगा तो क्या काम नहीं होगा? तो हमें इस बारे में पूरा बताइए। तो इससे पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियो में बता रखा है, आप लोगों ने नहीं देखा होगा, पुराने पुराने वीडियोस में इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में शेयर करता रहता हूँ। अभी भी मैं इस वीडियो में वही बात करने वाला हूँ। तो आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा, हमारे वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा। तो आप अगर पुराने हमारे सब्सक्राइबर होंगे या आपको पहले से पता है ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है देखना। जिनको नहीं पता हो वो वीडियो को पूरा देखिएगा। पहली बार आप आए चैनल को तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए। देखो, Saudi, Dubai, Qatar, Oman, Bahrain, किसी भी देश में आप जाते हो, ड्राइविंग के काम पे जाओ या ए बी सी डी किसी भी काम पे जाओ, तो मैं पहले बोलूँगा आपको कि आपको वो काम आना चाहिए। मान लो मैं इंजीनियर के पोस्ट पे गया तो मेरे पास सर्टिफिकेट होगा, मेरा एक्सपीरियंस होगा चार पाँच साल का इंडिया के अंदर में या किसी भी देश के अंदर में। एक्सपीरियंस होने के बाद आपके पास में सर्टिफिकेट होगा सारा कुछ। तो सर्टिफिकेट से क्या होता है कि आपका एक टैग हो जाता है कि हाँ आपको ये काम मालूम है, तभी आपके पास सर्टिफिकेट है। मैं यहाँ पे कुछ ऑथेंटिकेशन नहीं देने वाला, जो जानकारी मुझे है, सात साल में रहा हूँ सऊदी अरब के अंदर में, और भी हर दिन मेरे पास कमेंट, मेल, हर चीज़ आता रहता है। ठीक है, ढाई साल से तीन तीन साल से यूट्यूब पे काम कर रहा हूँ, तो इतनी नॉलेज तो हर एक बात की हो चुकी है। तो अगर आप अरब में जा रहे हो ड्राइविंग के काम पे, आप ड्राइविंग अच्छे से सीख करके जाओ, आपको गाड़ी चलाने आता है तो प्रॉपरली एक वीडियो बना करके रखो। कोई भी किसी भी दोस्त को बोलो कि भाई मैं गाड़ी चला रहा हूँ, रिवर्स कर रहा हूँ, आगे जा रहा हूँ, पीछे जा रहा हूँ, पूरा वीडियो हाईवे से लेकर के भीड़ भाड़ इलाके से लेकर के एक वीडियो बना के रखो अपने पास में, प्रॉपर भीड़ वाले इलाका का, हाईवे का, हाईवे वाला, सब जगह का वीडियो अपने फ़ोन में रखो, क्योंकि कभी भी एजेंट आपसे मांग सकते हैं। एक तो ये हो गया। और लाइसेंस बना करके रखो, क्योंकि लाइसेंस रहता है तो आपका एक टैग रहता है कि हाँ मुझे ड्राइविंग लाइसेंस है मेरे पास में, तो मेरे को गाड़ी चलानी आती तभी तो लाइसेंस है। अक्सर क्या है कि बहुत सारे लोगों के पास लाइसेंस है नहीं लेकिन ड्राइविंग करते हैं, तो इसका मतलब वो नहीं जा पाएंगे। देखो, जिसके पास लाइसेंस है वो भी जाएंगे और जिसके पास लाइसेंस नहीं है वो भी जाएंगे। क्योंकि मेरे पास लाइसेंस था, जब मैं पहली बार ड्राइविंग पे गया तो मैं वहाँ सऊदी पहुँचा। आप पहली बार जाओ, लाइसेंस है तो भी और लाइसेंस नहीं है तो भी, ड्राइविंग के काम पे जाते हो, फोर व्हीलर या सिक्स व्हीलर, किसी भी बड़े से बड़े छोटे से छोटे, तो आप जब पहुंचते हो अरब में तो वहाँ पर आपका स्कूल में नाम लिखाया जाता है, इकामा बनेगा, मेडिकल होगा, इकामा बनेगा, फिर लाइसेंस आपका बनने से पहले आपको स्कूल में ले जाया जाएगा। स्कूल में जाने के बाद आपको अपॉइंटमेंट मिलता है, कब आपका ट्रेनिंग पीरियड है, ट्रेनिंग दिया जाएगा। जैसे स्कूल में पढ़ाई होता है ना, इसी तरीके से एक महीना पंद्रह दिन का स्कूल का क्लास चलता है, किस तरीके से आपको गाड़ी चलाना है, क्या है नहीं है, सब कुछ बताया जाएगा। अरब में गाड़ी कैसे चलाते हैं, रिवर्स कैसे करते हैं, कुछ भी कुछ भी इशू जो होता है, जैसे गाड़ी एक चलाने का स्कूल में ए बी सी डी से लेकर के हर चीज़ सिखाया जाता है ना, उसी तरीके से ड्राइविंग के बारे में सब कुछ सिखाया जाता है। तो वहाँ जाने के बाद आपके पास लाइसेंस इंडिया का है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी कोई बात नहीं है, तो भी आपका लाइसेंस बन जाता है, है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है, बशर्ते आपको गाड़ी चलाने आनी चाहिए।
क्या होता है जब आप अरब में जाते हो तो स्टीयरिंग चेंज हो जाता है, तो होपलेस नहीं होना है, ठीक है। ऐसा कोई भी आदमी नहीं है जो जाने के बाद अचानक से गाड़ी पकड़ लिया होगा चलाने के लिए स्टीयरिंग, क्योंकि स्टीयरिंग चेंज हो जाता है। जब स्टीयरिंग चेंज हो जाता है हमारा माइंड चेंज हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे गाड़ियाँ जो है कार, ट्रक, बस कुछ भी है तो शीशे पे चलता है, एक दो तीन शीशा होता है ना, एक बीच में दोनों साइड में, उसी से गाड़ियाँ चलती है। वो पीछे घुमा घुमा के गर्दन घुमा घुमा के गाड़ियाँ नहीं चलती, क्योंकि वहाँ पे एक्सीडेंट और स्पीड ज़्यादा में रहता है। तो किसी भी प्रोफेशन पे आप जाते हो, एग्जाम्पल पेंटर पे जा रहे हो तो पेंटर का सर्टिफिकेट तो होगा नहीं। हाँ, आपके पेंटर का सर्टिफिकेट नहीं होगा तो क्या करते हैं एजेंट लोग, जब आपको भेजते हैं यहाँ से तो आपको एक टेस्ट लेते हैं, किसी न किसी आईसा या और भी बहुत सारे टेस्ट है, उससे लेकर के आपको एक ग्रेड मिलता है, बी प्लस, सी प्लस, इतना परसेंट नंबर आया ये वो, तो उस हिसाब से आपकी सैलरी बनती है। किसी भी प्रोफेशन पे आप जाते हो तो आपके पास एक्सपीरियंस रहता है तो आपके लिए अच्छा रहता है, क्योंकि एक्सपीरियंस से ही आपकी सैलरी का पता लगता है। अब जब सैलरी का पता लगेगा तो भाई यहाँ पे अच्छी सैलरी तो वहाँ पे और ज़्यादा सैलरी हो सकती है। मेन चीज़ है नॉलेज। नॉलेज अगर आपके पास में है तो आप बहुत कुछ कर सकते हो। और डरो मत, कोई भी एजेंट आपसे बोलता भाई लाइसेंस नहीं है नहीं जा पाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। ये सऊदी का बोल रहा हूँ, कतर का, ओमान का, बहरीन का। दुबई के अंदर में लाइसेंस बनाना बहुत हार्ड है, लाइसेंस बनाना बहुत ही महंगा है। दुबई के अंदर का लाइसेंस इतना आसान नहीं है जो आप ले लोगे, क्योंकि दुबई का जो टेस्ट है वही बहुत महंगा है, क्योंकि वहाँ पे गाड़ी चलाना ही बहुत डिफ़िकल्ट है। हाँ, बहुत सारे एक्सपीरियंस होल्डर हैं। अभी देखो मैंने मेरे, मेरे को अरब का लाइसेंस है, सब कुछ है, बट फिर भी मेरे को दुबई का लाइसेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे जाने का दोबारा से मेरे को लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा। दुबई के अंदर में लाइसेंस बहुत ही डिफ़िकल्ट से मिलता है। तो सऊदी में चले जाओ, अरब में चले जाओ ड्राइविंग करने के लिए। अपने इंडिया के सबसे ज़्यादा ड्राइवर है वहाँ पे, वो भी आपको बड़े बड़े ट्रक कौन चलाते हैं, ये आपको पंजाबी लोग चलाते हैं और हरियाणा के लोग चलाते हैं। बड़ा बड़ा ट्रक, बड़ा बड़ा ट्रेलर से लेकर के छोटी गाड़ी जितनी भी है अपने यूपी बिहार के लोग चलाते हैं, मस्त चलाते हैं। मुंबई, गुजरात, हर जगह के लोग मिल जाएंगे, राजस्थान के लोग मिल जाएंगे। तो नॉलेज अच्छी होनी चाहिए आपको पास में, जो भी आप काम में जाओ तो बढ़िया रहता है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन की मैंने वीडियो बना दी, समझ में आ गया होगा आपको। और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। लास्ट में बोलता हूँ, आपकी एज कम से कम 22 साल से ऊपर होनी चाहिए अगर आप अरब जाते हो, एक्चुअली मैच्योर्ड होकर के। बाईस इक्कीस साल के बाद तो आप जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। इक्कीस साल चार पाँच छः महीने अगर आपका लगता है बॉडी के हिसाब से हाँ एज हो गया है तो निकल जाओ, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इक्कीस साल से ऊपर हाँ प्रॉपर मैं बोलूँगा कि बाईस साल के एज में आप अरब जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दुबई में आप अठारह बीस साल में जा सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी सभी कंट्री में एज का लिमिटेड जो है बाईस, इक्कीस बाईस के अंदर अंदर है, आप जा सकते हो। बहुत शुक्रिया, वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। फेसबुक पर देख रहे हो वीडियो को, वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।